आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी मीठी रोटी और ये मीठी रोटी बच्चों का फेवरेट होता है और ये सबको बहुत पसंद आता है। इसे बनाने का तरीका थोड़ा अलग है। ये नहीं समझता कि मैंने इसमें चीनी का स्टफिंग किया और मीठी रोटी बना दी, बिल्कुल नहीं। इसे बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग है। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया है दो कप गेहूँ का आटा और ये गेहूँ के आटे में डालेंगे थोड़ा सा घी। अच्छे से मोइन करेंगे, इससे ना पराठे बहुत अच्छे बनेंगे और यहाँ पे गेहूँ का आटा यूज़ कर रहे हैं तो ये हेल्दी भी होता है। एक बढ़िया सा डो लगाएँगे जैसे हम पराठे का लगाते हैं, बिल्कुल वैसा ही। हाथों से अच्छे से मसल लिया है मैंने और ये बहुत ही बढ़िया जो है हमारा आटा रेडी है। अब स्टफिंग की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है दो कप चने का सत्तू। तो हम स्टफिंग के लिए सबसे पहले सत्तू का यूज़ करेंगे। यहाँ पे सत्तू लिया है दो कप। उसमें डालेंगे एक कप से थोड़ा सा कम चीनी, दो से तीन चम्मच इसमें डालेंगे सौंफ। सौंफ पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और साथ में मैंने चने का सत्तू लिया है, वो भी पेट के लिए अच्छा होता है। तो ये हर कोई पराठे खा सकता है और हेल्दी तो बहुत ही ज़्यादा होता है। गैस पेशेंट लोगों के लिए ये पराठे ज़रूर खाएँ, बहुत अच्छा होता है, पेट में ठंडा भी करता है और टेस्टी भी होता है। पानी डाल के थोड़ा सा इसे ना एकदम गूंथ लेना है, जैसे हम आटे को तैयार किए हैं, बिल्कुल वैसा ही। और ये रेडी हो चुका है। अब हम पराठे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ना गेहूँ का आटा जो रेडी किया था उसमें से थोड़ा सा तोड़ लिया। एक बड़ा सा पेड़ा तोड़ना है और जितना बड़ा हमारा गेहूँ का आटा है ना, जितना बड़ा हमने लिया है ना, बिल्कुल उतना ही बड़ा हमने जो स्टफिंग रेडी किया वो भी लेना है। तो दो कप मैंने गेहूँ का आटा रेडी किया था और फिर दो कप ही मैंने चने का सत्तू लिया था, जिसमें मैंने चीनी और सौंफ डाल के रेडी किया था स्टफिंग। तो ऐसा चीनी ज़्यादा डालने से ना मीठी रोटी अच्छी बनती है मतलब मीठा मीठा ज़्यादा लगता है। तो दोनों बराबर बराबर मैंने लिया और एक बढ़िया सा पराठा बेल लेना है। तो जितना मैंने गेहूँ का आटा लिया, बेसन उतना ही लिया और दोनों को जो गेहूँ का आटा उसके अंदर सत्तू को भर दिया और ये एकदम बढ़िया से अंदर ना बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है सौंफ, चीनी और सत्तू का। एक बढ़िया सा पराठा बेलने के बाद मैंने तवा गर्म किया, उस पर डाला। मीडियम हीट पे इसे सेकना है पराठे को, तेज पे नहीं सेकना और बहुत कम लो पे भी नहीं सेकना है। अच्छे से एक साइड से सेकने के बाद यहाँ पे मैंने ना भर भर के घी लगा दिया। अच्छे से पराठे को सेकना है, बढ़िया से सेकना है और पराठे आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है और बढ़िया से घी लगा दिया है, बहुत ज़्यादा अच्छे से लगाना, मतलब थोड़ा सा घी ज़्यादा जाता है ना तो पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। मुझे ये वाला पराठा बहुत ज़्यादा पसंद है, हमारे घर में ना बच्चों को भी बहुत पसंद है। तो बहुत ऐसा होता है ना कि हम लोग पराठे जो मीठी रोटी है ना ये वाले बनाते हैं, बच्चों को पसंद आता है और फायदेमंद भी होता है। गेहूँ के आटे में और चने के सत्तू में बनाते हैं इसे, तो ये बहुत टेस्टी हेल्दी दोनों होता है।
तो इसे बच्चों को बना के दीजिए, शायद आपके भी बच्चे इसके फ़ैन हो जाएँ, उन लोगों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आए। मुझे लगता है एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए इस पराठे को। बनाना बहुत आसान है, आप देख सकते हैं कितना जल्दी ये बन जाता है, बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। कुछ ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और ये पराठे बन के रेडी हो जाते हैं, जो टेस्टी भी होते हैं, हेल्दी भी होते हैं, पेट के लिए फ़ायदेमंद। बस गेहूँ के आटे में बनाया है तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। घी डालना है और बढ़िया से पराठा सेक के मैंने निकाल लिया है। बहुत ही टेस्टी पराठे दिख रहे हैं, खाने में तो टेस्टी होते हैं, मुझे तो बहुत पसंद है। तो इस तरीके से मैंने सारे के सारे पराठे सेक लिए हैं, मतलब जो बच्चे हैं उसे भी सेक लेती हूँ और ये पराठे बनके रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से आप पराठे जरूर बनाइए और ये मीठी रोटी बना के खाइए। कमेंट करके बताइए आपको ये मीठी रोटी कैसी लगी। अगर मेरी मीठी रोटी की रोटी की रेसिपी आपको पसंद आई तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक रखें अपना ढेर सारा ख्याल।